नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है नृपसेवक वानर कथा और चोर ब्राह्मण कथा। पंचतंत्र के अंतर्गत मित्रभेद नामक प्रकरण में हम चल रहे हैं, पंचतंत्र के मित्रभेद नामक प्रकरण के अंतर्गत। और पंचतंत्र के बारे में कहा जाता है कि पंचतंत्र विश्व का सर्वश्रेष्ठ नीतिगत ग्रंथ है, व्यवहारिक ज्ञान का ग्रंथ है। पंचतंत्र के आचार्य विष्णु शर्मा आरंभ में कथा के कहते हैं कि इस का स्वाध्याय करने वाला व्यक्ति देवताओं के राजा तक से व्यवहारिक ज्ञान में परास्त नहीं होता। इतने आयामों को इसमें सम्मिलित किया गया है, इतने पक्षों को इसमें सम्मिलित किया गया है, इसीलिए पंचतंत्र का स्वाध्याय बहुत जरूरी है। आप भी अगर आपने अभी तक पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनको जरूर देखें। आइए आगे बढ़ते हैं। किसी राजा का एक अंगरक्षक वानर था, बड़ा भक्त था वह राजा का। राजा का अत्यधिक विश्वास पात्र था, इस कारण वह अंतापुर में बिना रोक टोक के आजा चला जाता था। एक दिन राजा के सो जाने पर राजा वह पंखे से राजा को जो है हवा कर रहा था। इसी बीच एक मक्खी आकर राजा के वक्ष स्थल पर अर्थात जो है छाती के ऊपर बैठ गई। अब राजा की छाती पर एक मक्खी को बैठा देखकर सीने पर वो जो है वानर जो है हटाने का प्रयास करने लगा। अब बार बार वो मक्खी बड़ी चंचल थी तो वहां आके बैठ जाती। अब उस मूर्ख वानर को आ गया क्रोध। क्या आया? क्रोध। और क्रोध के कारण, स्वाभाविक चंचलता के कारण उसने तलवार उठाई और प्रहार कर दिया मक्खी को मारने के लिए, क्योंकि वो उस मक्खी से परेशान हो गया। और देखते ही देखते वो वार राजा को लग गया, उसके सीने के दो टुकड़े हो गए और राजा वहीं मर गया। अतः दीर्घायु की कामना रखने वाले को जो व्यक्ति होता है, राजा जो होता है, जो उच्च अधिकारी होता है, अगर आप भी अपने लिए कुछ काम करवाते हैं, करते हैं, अपने साथ लोगों को रखते हैं, तो जो अपनी उन्नति चाहता है ऐसे व्यक्ति को मूर्खों को साथ नहीं रखना चाहिए। मूर्ख जो है वो आपके अधीन काम ना करें, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर मूर्ख आपके अधीन काम करते हैं तो एक ना एक दिन राजा की तरह वो भी आपको जो है बिन कारण मौत की घाट सुला सकते हैं। अनावश्यक रूप से बिना जाने भी वो आपको मृत्यु दे सकते हैं। इसी कारण ध्यान रखें इस बात का। अब चोर ब्राह्मण कथा जो अगली कथा है, इसी के अंतर्गत किसी नगर में एक महाविद्वान ब्राह्मण निवास करता था, जो अपने पूर्व जन्म के कर्म फलों से चोरी किया करता था। एक बार उसने अपने नगर से बाहर आए हुए चार ब्राह्मणों को देखा जो बहुत सी वस्तु बेच रहे थे। उनको देखकर वह मन में सोचने लगा कि किस उपाय से मैं इन लोगों की संपत्ति को ले सकता हूँ। उनको ठगने के विचार से वह उनके पास जाकर अनेक शास्त्रीय कथाएं सुनाने लगा। मीठी मीठी वाणी में वह मन में विश्वास उत्पन्न करके उनकी सेवा करने लगा। किसी ने ठीक ही कहा है क्या, जो है दंभी व्यक्ति अधिक विवेकी आचार विचार का समर्थक होता है और धूर्त व्यक्ति ही अत्यधिक मीठा बोलता है। जो दंभ में होता है व्यक्ति, वही जो है आचार विचार का बहुत अधिक समर्थक होता है, जो पाखंडी होता है वो। और जो व्यक्ति जो है मीठा बोलता है, वो कौन व्यक्ति ज़्यादा मीठा बोलता है? जो धूर्त व्यक्ति होता है वो सौ प्रतिशत जो है मीठे वचनों को बोलता है। धूर्त व्यक्ति जो है अच्छा बोलता है, धूर्त व्यक्ति मधुर भाषण करता है ज़्यादातर। उसने सोचा कि इनका यह धन मेरे हाथ नहीं लग सका, अब मैं इनको साथ चला जाऊंगा, कहीं मार्ग में विष दे दूंगा और पुनः रत्नों को ले लूंगा सभी। उसने निश्चय किया और आगे करुणा के स्वर में बोला कि मित्रों, आप लोग मुझे एकाकी छोड़कर जा रहे हैं, मेरा मन आपके स्नेह पास में बंध गया है, आपसे प्रेम हो गया है मुझे, मैं आपके साथ चलने को व्याकुल हूँ, किसी भी प्रकार शांति नहीं मिल रही है मुझे यहाँ अकेले, अतः आप लोगों की सहायता के लिए मैं साथ चलना चाहता हूँ आपके। उसकी प्रार्थना को सुनकर उन लोगों ने उसे साथ ले लिया और निवास स्थान को चल दिया अपने। कुछ दूर जाने पर वो पांच व्यक्ति पल्लीपुर नाम के किरातों की किसी बस्ती से गुजरने लगे। उनको देखकर कोई ने चिल्लाना चा, चालू कर दिया, अरे किरातों दौड़ो दौड़ो, सवा लाख के धनी व्यक्ति जा रहे हैं, इनको मारकर इनके धन को छीन लो। अब वायसों के वचन को सुनकर, उन कौवों के वचनों को सुनकर किरात जो थे, जो लूटने वाले थे, वो लोग आ गए और उन्हें घेर लिया। अब लाठियों के प्रहार से उनकी गति जो है बुरी कर दी और कपड़ों को उतरवा कर तलाशी लेनी शुरू करी। उनके सभी अंगों का निरीक्षण किया, उनके पास धन प्राप्त नहीं हुआ। जब उनके पास कोई धन नहीं मिला तो किरातों ने उसे संबोधित करते हुए कहा कि पथिकों, इससे पूर्व कभी भी वायसों की अर्थात कौवों की बात असत्य साबित नहीं हुई, अतः तुम लोगों के पास यदि कहीं धन छिपा हुए तो उस धन को दे दो, अन्यथा तुम लोगों को मारकर तुम्हारा प्रत्येक अंग चीर डाला जाएगा और अंगों की तलाशी लेकर तुम्हारे छिपाए हुए धन को ले लिया जाएगा। उनके वचन को सुनकर ब्राह्मण चोर ने अपने मन में सोचा कि यदि इनको मारकर इनके अंगों की तलाशी ली गई तो इनके द्वारा छिपा हुआ रत्नों के वे किरात पा गए तो मुझे भी मार डालेंगे, अतएव इनको धनराशि प्रमाणित करने के लिए मैं क्यों ना अपना प्राण इन किरातों के हाथ समर्पित कर दूं और अपने को रत्न रहित सिद्ध करके इनके प्राणों को बचा लूं। कहा भी गया है कि अरे बालक, तुम मृत्यु से क्यों डर रहे हो? भयभीत व्यक्ति को भी मृत्यु छोड़ती नहीं है। आज अथवा 100 वर्ष के बाद जब कभी दो प्राणियों की मृत्यु निश्चित होती है और जो व्यक्ति गो ब्राह्मणों के लिए अपना प्राण त्याग करता है वह सूर्यमंडल को भेद कर परम पद को प्राप्त होता है। उक्त निश्चय के पश्चात किरातों से कहा उसने कि किरातों, यदि तुम्हारा यही निश्चय है तो मुझे मारकर देख लो।
उसके पास उसको मारकर देखा तो कोई धन नहीं मिला तो उन ब्राह्मणों को छोड़ दिया। इसीलिए कहता हूँ कि पंडित व्यक्ति यदि अपना शत्रु हो तो भी अच्छा होता है, मूर्ख व्यक्ति जो है मित्र हो तो भी बुरा होता है। अर्थात जो व्यक्ति बुद्धिमान होता है, जो सहृदय व्यक्ति होता है, वो व्यक्ति अगर आपका शत्रु भी है तो भी उसका साथ अच्छा होता है। अगर अच्छे व्यक्ति के साथ शत्रुता हो तो भी उसका साथ उचित होता है, क्योंकि वो शत्रु होते हुए भी आपके साथ उचित व्यवहार करता है। लेकिन अगर धूर्त व्यक्ति मित्र भी हो तो सतर्क रहना चाहिए, ऐसे मित्र भी दगा दे जाते हैं, धोखा कर जाते हैं। इधर कर्कट एवं दमनक उक्त प्रकार से वाद विवाद में व्यस्त थे और उधर संजीवक पिंगलक के साथ युद्ध कर रहा था। कुछ देर तक युद्ध करने के बाद पिंगलक के जो है नखर प्रहारों से आहत होने के कारण निर्जीव होकर संजीवक पृथ्वी पर गिर पड़ा। उसको निर्जीव देखकर पिंगलक बहुत दुखी हुआ और उसके गुणों को स्मरण करते हुए करुणा से रोने लगा कि अहो, पाप परायण होकर मैंने संजीवक की हत्या करने का अच्छा नहीं किया, मैंने उसके साथ विश्वासघात किया और विश्वासघात से बढ़कर कोई दूसरा पाप नहीं होता। मित्रद्रोही, कृतज्ञ व्यक्ति और विश्वासघाती व्यक्ति नरकगामी होते हैं। अर्थात व्यक्ति को जो है तीन पाप नहीं करने चाहिए और जब तक सूर्य चंद्रमा संसार में है ऐसे लोग जो हैं उनको शांति नहीं मिलती। भूमि कृतज्ञ व्यक्ति और बुद्धिमान सेवक के विनष्ट हो जाने पर राजा का ही नाश हो जाता है। इस प्रकार के लिए जो है भूमि जो है जमीन नहीं जानी चाहिए, कृतज्ञ सेवक और बुद्धिमान व्यक्ति जो है वो नहीं जाने चाहिए, क्योंकि ऐसा जाने पर ठीक प्रतीत नहीं होता। भूमि के नष्ट हो जाने पर पराक्रम से पुनः प्राप्त हो सकती है, किंतु कृतज्ञ सेवक नहीं मिलते। इसीलिए जो आपके प्रति भरे हों उपकार से, परोपकार से, कि इस प्रकार के कि उनके ऊपर आपने उपकार किया हो और वो आपके प्रति या आप उनके प्रति कृतज्ञ हो, तो ऐसे लोग नहीं मिलते। सभा के मध्य में जिस व्यक्ति की बार बार प्रशंसा की गई हो, उसको सतत गुणगान कहा गया हो, उस व्यक्ति की निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि प्रशंसा और जो है निंदा दोनों के वर्णन से मनुष्य अविश्वस्त प्रतीत हो जाता है। था चतुर व्यक्ति जिसको एक बार प्रशंसा का कर पात्र बना चुका हो उसकी निंदा ना करे तो ही अच्छा होता है। अर्थात जिस व्यक्ति की प्रशंसा कर दी हो आपने उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए, वरना आप जो है झूठे साबित हो जाएंगे। संजीवक के शोक में प्रलाप करने वाले पिंगलक के पास जाकर दमनक ने कहा कि देव, आपकी यह नीति कायरतापूर्ण है कि आप एक राजद्रोही और सम्य भोज जीव को मारकर इस प्रकार शोक कर रहे हैं। राजाओं के लिए यह बात शोभा नहीं देती। कहा भी गया है कि पिता, माता, भाई, पुत्र, स्त्री और मित्र चाहे कोई भी हो, यदि वह प्राणद्रोह करता हो तो मार डालने में कोई पातक नहीं होता। अर्थात जो है अगर आपके ऊपर ही कोई आक्रमण कर दे तो कोई भी हो वो आत्मरक्षा की जानी चाहिए। दयालु राजा जो अपराधी को दया के कारण छोड़ देते हैं, सर्वभोजी जो आचार विचार का ध्यान न रखता हो ऐसे ब्रह्मज्ञानी, ब्रह्म का आचरण करने वाले योगी ध्यानी और दुष्ट मित्र सेवक इनके विरुद्ध आचरण करने वाला प्रमादी अधिकारी और कृतज्ञ व्यक्ति, ये सभी त्याग देने के योग्य होते हैं। कौन कौन? दयालु राजा जो दया के कारण अपराधियों को छोड़ देता हो, जो योगी हो और सब तरह का भोजन कर लेता हो, आचार विचार का ध्यान न रखता हो, दुष्ट हो, मित्र या सेवक जो दुष्ट हो, क्रूर हो, अत्याचारी हो, दुष्ट धूर्त व्यक्ति हो, ऐसे सेवक, ऐसे अधिकारी, प्रमादी अधिकारी, कृतज्ञ व्यक्ति जो अधिक जो है उपकार ना माने, आप उसके लिए कुछ कर दें, और ऐसे व्यक्ति का तुरंत त्याग कर दिया जाना चाहिए। राजाओं की नीति भी जो है वो कई बार गलत होती है, इसीलिए सार स्वरूप सत्याचरण करना पड़ता है और झूठ भी बोलना पड़ता है राजा को। कहीं वह अत्यंत कठोर हो जाता है तो कहीं प्रिय बोलकर अपना कार्य निकाल लेता है। उसे दयालु होना पड़ता है तो कभी हिंसा का अवलंबन करना पड़ता है। कहीं वह उदार हो जाता है तो कहीं दान परायण हो जाता है तो कहीं कृपणता और लोलुपता का भी ग्रहण करना पड़ता है उसको। कहीं वह उदार होकर व्यय करता है तो कभी धन संग्रह के लिए व्यग्र भी हो उठता है। उसकी जो नीतियाँ होती हैं वैसी होती हैं, उसका स्वभाव कभी बहुव्ययी हो जाता है तो कभी उसे आय के साधन भी बढ़ ही जाते हैं। महान होने पर भी यदि मनुष्य सीधा साधा और शांत बना रहता है तो लोग उसकी पूजा ही नहीं करते। शांत व्यक्ति का आदर सत्कार कोई नहीं करता। इसके विपरीत यदि वह उपद्रवी होता है तो लोग उसको देवता की तरह पूजने लग जाते हैं। उसके शांत स्वभाव के ही कारण सर्वभक्षी जो है गरुड़ की पूजा नहीं होती और उपद्रवी सर्पों की लोग पूजा किया करते हैं। एक उदाहरण के तौर पे बताया है कि व्यक्ति बड़ा होने के बाद भी अगर शांत है तो लोग उसको फिर कोई नहीं पूछता। कृष्ण भगवान ने गीता में अर्जुन को संबोधित करते हुए कहा है कि अर्जुन, जिनके विषय में शोक नहीं करना चाहिए उनके विषय में तुम भी शोक ना करो। और इधर आदर्शवादी पंडितों की तरह तत्व की बातें करते जा रहे हो और शोक भी कर रहे हो। हे धनंजय, यदि तुम पंडितों की तरह तत्व की बातें कर रहे हो तो तुमको पंडितों के अनुकूल आचरण करना चाहिए। पंडित जन किसी के मरने या जीने पर शोक नहीं करते। इस प्रकार दमनक के समझाने पर पिंगलक ने संजीवक के मरण संबंधित शोक को छोड़ दिया और दमनक के मंत्रित्व में पूर्ववत अपना राजकाज प्रारंभ कर दिया। ये मित्रभेद नामक प्रकरण खत्म होता है पंचतंत्र का। अभी तक हमने लगातार पंचतंत्र के बारे में बहुत सारे वीडियोस के माध्यम से बातें की। अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। आज हम पुनः दोहरा लेते हैं कि क्या बात हमने सीखी। प्रथम तो ये सीखा हमने कि कभी भी मूर्ख लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए, क्योंकि मूर्ख लोगों के साथ जो रहता है वो किसी भी तरह से नष्ट हो जाता है। इसीलिए जो है धूर्त व्यक्ति ही सबसे मीठा बोलता है। दूसरी चीज़ हमने ये भी सीखी। उसके बाद जो है ये है कि अच्छा व्यक्ति अगर कोई होता है, जो दयावान व्यक्ति होता है, बुद्धिमान व्यक्ति होता है, वो शत्रु भी हो तो भी उसका साथ उचित होता है, लेकिन मूर्ख व्यक्ति जो है वो मित्र भी हो तो उसका साथ नहीं करना चाहिए। उसके पश्चात जो है जो व्यक्ति कृतज्ञ होता है उसका जो है साथ छोड़ देना चाहिए, और जो व्यक्ति आपका कितना ही सगा हो, लेकिन अगर वो आपके प्राणों का पैसा हो जाए, प्राणों पर संकट आ जाए आपके, तो आपको अपने आप को बचाने पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, आप चाहे उसके लिए उसका नुकसान भी आपको करना पड़े। उसके अलावा जो है राजा को सब तरह के प्रयास करने पड़ते हैं, इसीलिए जो है जो भी व्यक्ति सीधा साधा दिखता है ना एकदम, और सीधा साधा ही रहता है, उस व्यक्ति को कोई नहीं पूछता। जो व्यक्ति टेढ़ा होता है, थोड़ा सा उपद्रवी होता है, उस व्यक्ति को लोग पूछते हैं। इसी के साथ ओ, इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।